क्वेश्चन है उतना क्वेश्चन हम लोग देखते रहेंगे। और हाँ, एक बात आप लोग समझ लीजिए कि हम लोग का क्लास सोमवार से शुक्रवार तक चलेगा। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार तक चलेगा। लगातार 20 क्वेश्चन का सीरीज हम लोग लेते हुए चलेंगे। लगातार 20 क्वेश्चन, एकदम नॉन स्टॉप 20 क्वेश्चन लेकर चलेंगे। और सारा क्वेश्चन आप लोग एकदम एकदम वीवीआई क्वेश्चन करवाएंगे, एकदम LP technician point of view से करवाएंगे। ओके, हम लोग शुरू कर देते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन आपके लिए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। देखिए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और ये क्वेश्चन है हमारा कि चंद्रमा पर, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ध्यान दीजिए यहाँ पर। अब क्वेश्चन दिया हुआ है कि चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, गुरुत्व जनित त्वरण पृथ्वी के गुरुत्व जनित त्वरण का एक बटा छः है। तो पृथ्वी पर 12 न्यूटन भार वाले वस्तु का वस्तु का भार चंद्रमा पर कितना होगा? देखिए, थोड़ा गलत पीडीएफ चला गया है, बाइलिंगुअल करवाया गया था। ये पीडीएफ मैं बाइलिंगुअल करवा दिए थे, लेकिन दूसरा पीडीएफ आ गया है थोड़ा जल्दीबाजी में। खैर सॉरी, माफ कीजिए आप लोग, अगला बार से आप लोग को बाइलिंगुअल मिलेगा। ये बाइलिंगुअल था, आ जाएगा अभी, हाँ है, लग जाएगा। तो क्या किया जाए, थोड़ा समय दे देंगे? ठीक है, हम कर दे रहे हैं, तुरंत कर दे रहे हैं, तुरंत कर दे रहे हैं। इसका आंसर आप लोग फटाफट बताइए, आप लोग प्लीज इसका आंसर कीजिए। आप लोग इसका आंसर आप लोग जितना जल्द हो सके आप लोग कीजिए इसका आंसर। इसका आंसर फटाफट आप लोग कर दीजिए इसका आंसर। हाँ, कर दिए हैं, कर दिए हैं, कर दिए हैं, हो जाएगा तुरंत। लाइव हैं लोग, बच्चे लोग। चलिए, लाइव आप लोग हैं, मैं इसको थोड़ा बाइलिंगुअल कर ले रहा हूँ। बाइलिंगुअल आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। आप लोगों का शिकायत था कि सर बाइलिंगुअल दीजिए, तो मैं बाइलिंगुअल के लिए तैयार था, आप लोग भी तैयार थे, तो मैं भी तैयार हूँ। चलिए, अब इसका आनंद लेते रहना है आपको। <coughs> हम्म हम्म।
चलिए आ गया, आ गया बाइलिंगुअल आप लोगों के लिए आ गया, यहाँ पर दे दीजिए थोड़ा सा आप। चलिए देखिए बाइलिंगुअल आप लोगों के लिए आ गया, सारा ऑप्शन है हिंदी इंग्लिश वाले को लिए, अब कोई समस्याएं नहीं, मैं हूं तो समस्याएं नहीं, समस्याएं खत्म कर दूंगा। चलिए देखिए यहाँ पर सब लोगों का ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण पृथ्वी के गुरुत्व जनित त्वरण का एक बटा छः है, तो पृथ्वी पर बारह न्यूटन भार वाली वस्तु का भार चंद्रमा पर कितना होगा? सिंपल सा सवाल दिया हुआ है कि यानी कि जी का मान, छोटा जी का मान, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का मान आपका चंद्रमा पर जो होता है पृथ्वी के मान का एक बटा छः होता है। सही बात है, एक बटा छः होती है। तो कहा जा रहा है कि बारह न्यूटन का एक वस्तु है, बारह न्यूटन भार वाली एक वस्तु है, उसका चंद्रमा पर भार क्या होगा? तो आपको पता होना चाहिए कि भार का मतलब होता है वेट, डब्लू बराबर होता है एम जी। ये बताइएगा डब्लू बराबर एम जी जो हुआ ये पृथ्वी सतह पर हो गया, तब पृथ्वी पर जी का मान हमारा जी हो गया। मानकर चलिए कि जी का मान जी है पृथ्वी पर, तो कह देंगे कि डब्लू मून की बात करेंगे, डब्लू मून, तो चंद्रमा पर पूछा जाएगा कि भार कितना हो जाएगा, तो एम जी बटा छः के बराबर। तो ये बताइएगा पृथ्वी सतह पर दिया हुआ है बारह न्यूटन दिया हुआ है, बटा छः हो गया, तब बताइएगा बारह बटा छः बराबर हो गया दो न्यूटन हो गया। आपके प्रश्न का सही जवाब यही हो गया। याद रखिएगा जी आपका जैसे जैसे जी का मान भैरी करेगा उसी के अनुसार किसी वस्तु का भार भी भैरी करेगा। तब बताइएगा भार जो होता है, भार जो होता है इसको ये जी के मान पर निर्भर करता है। भार की बात करते हैं, वेट की बात किया जाए, वेट जिसको हम लोग भार कहते हैं, डब्लू कहते हैं, ये जी के मान पर निर्भर करता है, जी के मान पर निर्भर करता है, ये निर्भर करता है। और जैसे जैसे जी का मान बदलता है उसी के अनुसार किसी वस्तु का भार भी चेंज करता है। बताइएगा पृथ्वी के केंद्र पर भार पूछा जाएगा तो पृथ्वी के केंद्र पर, पृथ्वी के सेंटर पर अगर पूछा जाएगा कि केंद्र पर पृथ्वी के केंद्र पर भार अगर कह दिया जाए तो भार W बराबर हो जाएगा शून्य हो जाएगा, जीरो न्यूटन हो जाएगा, क्योंकि पृथ्वी के केंद्र पर, पृथ्वी के केंद्र पर G का मान होता है जीरो, तो द्रव्यमान कुछ भी रहेगा तो भार जीरो हो जाएगा। भार को हम लोग मेजरमेंट करते हैं कमानीदार तुला से, मापन इसका किया जाएगा कमानीदार तुला से मेजरमेंट किया जाएगा, कमानीदार तुला, कमानीदार तुला से मेजरमेंट किया जाता है। भार का मेजरमेंट कमानीदार तुला से, स्प्रिंग बैलेंस से मेजरमेंट किया जाता है। इसको स्प्रिंग बैलेंस से हम लोग मापते हैं। भार बदलता है लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलता है, ये बात अपनी माइंड में सेट कर लेना है आपको। चलिए अब बताइएगा प्रश्न का सही जवाब है, पृथ्वी पर भार दिया हुआ है कि 12 न्यूटन है तो चंद्रमा पर कितना होगा, तो 2 न्यूटन हो जाएगा, चंद्रमा पर 2 न्यूटन हो जाएगा। चलिए भार के बारे में और बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, एक किलोवाट घंटा वन बताइए के डब्ल्यू एच ऊर्जा का डैश जूल होता है। ये बात तो सही है कि किलोवाट घंटा, देखिए किलोवाट घंटा जो है ना ऊर्जा की इकाई है। सबसे पहली बात यहाँ पर समझ लीजिए आप लोग, सर पिछले साल ग्रुप डी वाले बैच में प्रैक्टिस कम कराए थे, इस बार एलपी बैच में प्रैक्टिस अच्छा से देखो यार, प्रैक्टिस इस बार पिछली बार ग्रुप डी में मैंने जितने बच्चों को पढ़ाया लगभग सब का सब जॉब में है, अभी सब का सब जॉब में है। और खैर खास तौर पर 18 में लोको पायलट पर फुल्ली हम लोग उस पर कब्जा कर लिए हुए पर समझ लीजिए इतनी बात आप लोग। चलिए ध्यान दीजिएगा, मैं जितना आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूं उसको अपने माइंड में सेट कर कर रख लीजिएगा, बस ये यही आपसे रिक्वेस्ट है। एक बार अपने माइंड में हम आपको एकदम जीरो से अपग्रेड की ओर ले जा रहे हैं, एकदम जीरो से आप लोग को हम आगे की ओर ले जा रहे हैं। जो आपका लेवल है उस लेवल को मैं अचीव करवा रहा हूं। चलिए ध्यान दीजिएगा, किलोवाट घंटा, सुनिए, अगर शक्ति को समय से गुना कर दिया जाएगा, अगर शक्ति को पावर को टाइम से गुना कर देंगे हम लोग, शक्ति को समय से गुना कर देते हैं तो वो ऊर्जा को बतलाता है। पहले देखिए ना, P बराबर आप लोग जानते हैं कि W बटा T होता है, P बराबर W बटा T होती है, इसका मात्रक होता है वाट बराबर ये कहते हैं जूल बटा सेकंड होता है, जूल बटा सेकंड होती है, वाट बराबर जूल बटा सेकंड होती है ये। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए आप लोग, ये बताइएगा एक वाट बराबर एक वाट गुने एक सेकंड बराबर एक जूल के बराबर हो गया, एक जूल के बराबर। तो अब बताएंगे एक जूल कितना के बराबर, तो एक वाट गुने एक सेकंड होती है। लेकिन अगर यही हम लोग कह दे रहे हैं कि एक किलो वाट, एक किलो वाट घंटा, एक किलोवाट घंटा की बात किया जाए तो कहिएगा एक किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच बराबर, तो ये किलोवाट को पहले वाट में बदलना है, किलोवाट को पहले आप लोग वाट में बदलिए। तो एक किलोवाट का मतलब होता है यहाँ पर कहिएगा एक हजार वाट, एक हजार वाट गुने इसी को कह दीजिएगा छत्तीस सौ सेकेंड, छत्तीस सौ सेकेंड कह दीजिएगा यहाँ पर। तो बताइए वाट और सेकेंड आ गया कि नहीं आया? इसी को लिख दीजिएगा छत्तीस गुने दस का पावर पाँच जूल हो गया, वाट और सेकेंड आया तो वाट और सेकंड को जूल में लिखे हैं ना हम लोग, वैसे ही कर देना है आपको। या इसी को कह दीजिएगा थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर छः जूल के बराबर। तो ये किलो वाट घंटा जो हुआ ना, ऊर्जा की इकाई हो गया, ये ये एनर्जी का इकाई हो गया, ऊर्जा की इकाई। सब लोगों का आ रहा है सही से, मैं देख रहा हूँ कमेंट सेक्शन में आप लोगों का बहुत अच्छा जवाब आप लोगों की आ रही है। चलिए आप बताइएगा यहाँ पर सर इस बार ही एलपी का कब्जा कर लीजिएगा, जरूर जरूर आप लोग थोड़ा साथ दीजिएगा तो मैं आप लोगों के घर में alptechnician का एक जॉब फिक्स करवा दूंगा, एकदम फिक्स रहिए आप लोग एकदम उसके लिए। तो आप बताइएगा एक किलो वाट घंटा यहाँ पर इतना जूल के बराबर हो गया, इतना जूल के बराबर। चलिए कोई बात नहीं है, यहाँ पर देख लीजिए आप लोग। और ये याद रखिएगा ऊर्जा का व्यावसायिक यूनिट होती है ये के डब्ल्यू एच जो है ना, के डब्ल्यू एच कहिएगा ऊर्जा का, ऊर्जा का व्यावसायिक यूनिट होती है, व्यावसायिक यूनिट हो गया, व्यावसायिक यूनिट हो गया, यूनिट हो गया, इकाई हो गया, कमर्शियल यूनिट है, ऊर्जा का कमर्शियल यूनिट हो गया। आप कह रहे हैं अगर कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आती है, आप किसी लॉज में रह रहे हैं, किसी हॉस्टल में रह रहे हैं और एक घंटे आपका एक महीना में, एक महीना में आप तीस यूनिट बिज-, बिजली ऊर्जा खपत करते हैं, तीस यूनिट बिजली ऊर्जा खपत करते हैं, तो कहा जाएगा कि वो जूल में क्या होगा, तो कहिएगा एक किलोवाट घंटा ही एक यूनिट होती है। तो कहिएगा एक किलोवाट घंटा बराबर होता है एक यूनिट ऊर्जा, एक यूनिट ऊर्जा होती है और यही होता है वन बी ओ टी के बराबर, यही होता है थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर छः जूल के बराबर होती है। और याद रखेंगे ये बी ओ टी एगो नया टर्म आ गया, इसको कह दीजिएगा बोर्ड ऑफ ट्रेड कह दीजिएगा, बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट कहा जाएगा, बोर्ड ऑफ ट्रेड कहा जाएगा। बिजली कर्मचारी आकर जो मीटर का रीडिंग ले जाता है ना, इसी में ले जाता है, बी ओ टी में ही ले जाता है।
देखिए जिनका आईटीआई नहीं कंप्लीट है उनका Physics Chemistry मैथ होगा ना, Physics Chemistry मैथ इंटर से होंगे, वो भर सकते हैं टेक्नीशियन के लिए। हाँ लेकिन हाँ थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा उनको भी, सबको मेहनत करना पड़ेगा। तो बताइएगा एक किलोवाट घंटा कितना जूल के बराबर, तो छत्तीस गुने दस का पावर पाँच जूल या थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर छः जूल, तो सब में पॉइंट लगा हुआ है। तो थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर छः कहाँ है, तो कहिएगा लीजिए यहाँ पर आ गया, ऑप्शन नंबर सी में आ गया हमारा। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं, बहुत शानदार शानदार क्वेश्चन दिया गया है, एकदम धीरे धीरे बढ़ाए हैं, स्टेप बाय स्टेप, जैसे जैसे बढ़िएगा बीस की ओर, आप आपका एक से बीस की ओर जाइएगा, इसका क्वेश्चन का लेबलिंग बढ़ते चला जाएगा। देखिए आ गया आपका लीवर का क्वेश्चन आ गया, उत्तोलक का क्वेश्चन आ गया, सीबीटी टू का क्वेश्चन आ गया। ये सीबीटी टू में एकदम चढ़ बढ़ कर पूछता है सवाल। तो अब देखिए यहाँ पर <clears throat> यहाँ थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा, थ्री नंबर क्वेश्चन जो हमारे स्क्रीन पर है और जो बड़ी शानदार क्वेश्चनों में एक है। निम्नलिखित में से कौन सा थर्ड सीरीज का उत्तोलक नहीं है? Which of the following is not a third class lever. कह रहा है कि तृतीय श्रेणी का उत्तोलक इसमें से कौन नहीं है। तो बताइएगा तृतीय श्रेणी उत्तोलक में कह दिया जाएगा। तो देखिए फर्स्ट सीरीज लीवर में, देखिए लीवर की बात करते हैं हम लोग, उत्तोलक की पहले बात कर लीजिएगा। उत्तोलक, तो उत्तोलक में कहिएगा ये सिंपल मशीन है, उत्तोलक सिंपल मशीन है, बल आघूर्ण के सिद्धांत पर वर्क करता है। कहिएगा बल आघूर्ण के सिद्धांत पर यह काम करता है, बल आघूर्ण प्रिंसिपल, बल आघूर्ण सिद्धांत, बल आघूर्ण के सिद्धांत पर आधारित, सिद्धांत पर काम करता है, सिद्धांत पर कार्य करता है, ये सिद्धांत पर ये कार्य करता है। इसमें तीन गो बिंदु होता है, उत्तोलक में तीन गो पॉइंट होता है, तीन गो बिंदु होती है। जहां से वो छड़ घूमता है उसको आलंब कहते हैं, फलक्रम कहा जाता है, वो फिक्स्ड पॉइंट होता है उसका। जहां पर घुमाने के लिए बल लगाया जाता है उसको आयास या प्रयास कहा जाता है। और जहां से वो बेचारा काम करता है, जहां से उत्तोलक काम करता है, उसको बोझ या भार कहा जाता है। एगो छोटा सा हम एक छोटा सा हम चित्र बनाकर आपको समझा रहे हैं, उसको समझिएगा तो और बेटर समझ में आएगा। कैंची आप लोग देखे हैं ना, ये कैंची हो गया। देखिए बहुत सिंपल चीज बना रहे हैं, सब लोग इसके बारे में जानते होंगे कैंची के बारे में। ये बताइएगा यहाँ पर ये पॉइंट होता है, फिक्स्ड होता है, ये आलंब हो गया। आलंब को इंग्लिश में कह दीजिएगा फलक्रम कहिएगा, फलक्रम।
ये फलक्रम होती है जिसको एफ कहते हैं, इसको बोझ कहते हैं या भार कहा जाता है, बोझ कहिए या भार कहिएगा, इसको लोड के नाम से जानेंगे, इसको लोड या यहाँ पर इसको डब्लू कह दे रहे हैं। और यहाँ बल लगाया जाता है तो इसको आयास कह दीजिए या प्रयास कह दीजिए, प्रयास कह दीजिए, इंग्लिश में इफोर्ट कहा जाता है। लोग नहीं कहता है कि थोड़ा यहाँ इफोर्ट डालिए ना, इफोर्ट होता है पी द्वारा दिखला दे रहे हैं। तो यही तो है, उत्तोलक में तीन गो बिंदु होता है और तीनों के स्थान के आधार पर इसको तीन भागों में बांटा गया है। अगर आलंब बीच में होगा, बाकी दो गो किनारे पर होगा, फर्स्ट सीरीज लीवर होती है। अगर हमारा बोझ बीच में होगा, देखिए बोझ बीच में होगा तो ये सेकंड सीरीज में आता है। और हमारा बीच में अब किसकी बारी है, तो कहिएगा बीच में आयास के आने की बारी है। अगर आयास बीच में होगा तो बताइएगा थर्ड सीरीज लीवर में, थर्ड सीरीज लीवर में आयास जो होता है बीच में होता है, आयास बीच में होता है, माने बल कहाँ लगाना होता है, बीच में। कह देंगे कि थर्ड सीरीज लीवर की बात करते हैं, third series lever, third series lever में अगर देखा जाए तो कह दिया जाएगा कि यही तो है हमारा थर्ड सीरीज लीवर। यहाँ पर हो गया हमारा पी हो गया, यहाँ पर हो गया हमारा एफ होता है और यहाँ पर हमारा हो गया एक डब्लू हो गया। तो थर्ड सीरीज लीवर में बीच में कौन हो गया, पी हो गया। अब बताइएगा चिमटा, आप लोग चिमटा देखे हैं रोटी पकड़ने वाला, ध्यान दीजिएगा ये वाला हो गया चिमटा हो गया, यहाँ पर रोटी हो गया, ध्यान दीजिएगा रोटी, ब्रेड हो गया, ये ब्रेड, ब्रेड माने रोटी। बताइएगा चिमटा में कहाँ पर बल लगाइएगा तो घूमेगा ये, तो कहिएगा यहाँ पर बल लगाएंगे तो घूमेगा। देखिए बल लगा गया, लगाया गया, यहाँ पी हो गया, यहाँ से ये घूमेगा, घूमेगा तो यहाँ पर हो गया फलक्रम हो गया, और यहाँ पर बेचारा काम कर रहा है तो डब्लू हो गया। तो चिमटा हमारा थर्ड में आएगा, चिमटा हमारा थर्ड में आएगा। स्टेपलर देखे होंगे आप लोग, स्टेपलर, स्टेपलर से पिन मारते हैं ना, तब बीच में स्टेपलर में बीच में हम लोग, हम लोग वहां पर इफर्ट लगाते हैं, बीच में इफर्ट लगाते हैं, मतलब कि प्रयास या अ, हमारा इफर्ट बीच में होता है और एक किनारे से काम होता है, पिन को वो फंसा देता है, माने कि पिन मार देता है वो। तो अब बताएंगे ये स्टेपलर भी हमारा थर्ड सीरीज में आता है, हॉकी स्टिक भी हमारा थर्ड सीरीज में आता है, तो ये सब का सब थर्ड सीरीज में आता है, ये तीनों का तीनों थर्ड सीरीज में आता है। थर्ड सीरीज में और बहुत सारा है, जैसे कि चूहा दानी कहिएगा, चूहा दानी भी थर्ड सीरीज में आता है, हॉकी स्टिक भी हमारा थर्ड, थर्ड में आता है, चाहे इसी प्रकार से मनुष्य का जबड़ा भी कहिएगा थर्ड में आता है, तो थर्ड सीरीज लीवर। और एक पहिया का ठेला जो होता है सेकंड सीरीज में आता है, सेकंड सीरीज में आती है ये।
सेकेंड सीरीज लीवर के अंतर्गत ये आता है। तो अब बताइएगा इसमें कौन सा थर्ड सीरीज का उत्तोलक नहीं है? तो तीनों का तीनों हमारा थर्ड का है, ये कह दीजिएगा थर्ड सीरीज लीवर के अंतर्गत आएगा, third series lever, third series lever के अंतर्गत आएगा। और ये जो हमारा है सेकंड सीरीज लीवर में आता है, सेकंड में आता है। और एगो फर्स्ट सीरीज लीवर में आता है जिसमें हमारा कैंची आ जाएगा, नेल कटर आ जाएगा, हैंड पंप आ जाएगा, सीसॉ झूला आ जाएगा, ये सब का सब आपका फर्स्ट सीरीज लीवर के अंतर्गत आता है। चलिए यहाँ पर आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें कौन जो है थर्ड सीरीज लीवर के अंतर्गत नहीं आता है। और लीवर से बहुत सारा क्वेश्चन मैं दूंगा, हर एक दो तीन सेट के बाद में मैं लीवर का अलग अलग टाइप का क्वेश्चन दूंगा। लीवर का क्वेश्चन आपके माइंड में एकदम फटाक से सेट करेगा। हाँ, फटाक से सेट करेगा। एक ऐसा देखिए, ये इसको खाली याद रखना है, कैंचिया को याद रखना है आप लोगों को, कैंची को याद रखना है, पिलास को याद रखना है। तब पिलास में भी बताइएगा घूमने वाला जहां से घूमता है वो फिक्स्ड पॉइंट होता है, वो आलंब होती है। जहां पर काम करता है वो बोझ या भार होती है। जहां से बल लगाया जाता है घुमाने के लिए वो स्फर्ट होती है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। फाउंडेशन बैच लाएंगे एलपी के लिए, टेंशन मत लीजिए, कमेंट सेक्शन में आ रही है कि फाउंडेशन बैच लाया जाए। बहुत अच्छा सवाल है ये, देखिए एक सवाल आपके स्क्रीन पर Biology का सवाल है, ये बायो का सवाल है ये। चलिए अगला सवाल देखिए, बायो का है। बायो में क्या कह रहा है भाई, देखा जाए जरा बायो क्या कह रहा है। बायो आप लोग पढ़े होंगे, बढ़िया से पढ़े हैं आप लोग, क्योंकि सीबीटी फर्स्ट और सीबीटी सेकंड दोनों सीरीज के लिए हम लोग देख रहे हैं। यहाँ पर रक्त के उचित स्कंदन क्लॉटिंग के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो यहाँ विटामिन की चर्चा किया गया है। किसकी चर्चा है? विटामिन की चर्चा किया गया है। तब ब्लड को थक्का बनने के लिए, ब्लड को थक्का बनने के लिए विटामिन भी जिम्मेवार होता है, अगर खनिज तत्व भी जिम्मेवार होता है, ब्लड का कंपोनेंट्स भी जिम्मेवार होता है, और ब्लड के कंपोनेंट्स में प्लाज्मा का फैक्टर भी जिम्मेवार होता है जिसमें प्रोटीन आता है, फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन। तो हम यहाँ पर सिंपल सी बात लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि रक्त को थक्का बनने में, देखिए यहाँ पर <clears throat> रक्त को थक्का बनने में <clears throat> में मदद करता है, मदद करता है, रक्त को थक्का बनने में मदद करता है। तो कहिएगा कैल्शियम प्लस प्लस करता है। चाहे विटामिन में कहेगा तो विटामिन में कहिएगा के करता है, चाहे आपका ब्लड के कंपोनेंट्स कहिएगा तो ब्लड प्लेटलेट्स करता है, ब्लड प्लेटलेट्स करता है। चाहे आप यहीं पर कहिएगा फाइब्रिनोजेन करता है, फाइब्रिनोजेन, फाइ फाइब्रिनोजेन फाइब्रिनोजेन करता है, आपका प्रोथ्रोम्बिन करता है, प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन करता है। ये सब का सब रक्त को थक्का बनने में मदद करता है, ये सब का सब रक्त को थक्का बनने में मदद करता है ये सब। लेकिन हमारे शरीर के अंदर रक्त जमने नहीं देता है। अगर शरीर के अंदर रक्त नहीं जमने देता है तो वो हिपेरिन करता है, वो हमारा हिपेरिन करता है। तो अब बताइएगा, रक्त को शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है हिपेरिन। कहिएगा शरीर के अंदर, शरीर के अंदर रक्त को, के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है, रक्त को थक्का बनने नहीं देता है, थक्का बनने नहीं देता है, नहीं देता है। कौन नहीं देता है? तो कहिएगा नहीं देता है, उसका नाम है हिपेरिन, हिपेरिन इसको कहा जाता है, हिपेरिन। लेकिन हाँ, जब कहीं से कट जाता है और जब हमारा ब्लड निकलने लगता है तो वातावरण के संपर्क में आकर आकर हिपेरिन निष्क्रिय हो जाता है। हिपेरिन कहता है अब हम वहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, हम निष्क्रिय हो गए। जब तक हम शरीर के अंदर हैं तब तक हम सक्रिय हैं, हम शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देंगे। ये बात कौन कहता है? हिपेरिन कहता है। सब लोगों का हिपेरिन भी आ रही है, बहुत अच्छा है, आप लोग का बहुत अच्छा तैयारी चल रही है। <clears throat> विटामिन डी, मेरी बात समझिएगा, विटामिन डी को हार्मोन भी कहा जाता है। वो कौन सा विटामिन है जिसे हार्मोन का नाम दिया गया है? विटामिन डी। ये सनशाइन विटामिन है, सन से प्राप्त होता है। तो कहिएगा सन से, कहिएगा सन से प्राप्त, सन से प्राप्त किया जाता है। ये सन से प्राप्त विटामिन, हम लोग सन से इसको प्राप्त करते हैं। हमारे त्वचा में इसका संश्लेषण होता है, त्वचा में इसका निर्माण होता है। ये बताइएगा विटामिन ई को कहा जाता है ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है, ब्यूटी विटामिन, ब्यूटी विटामिन कहिएगा या इसी का नाम है प्रजनन विटामिन भी कहा जाता है। ब्यूटी विटामिन या प्रजनन विटामिन के नाम से भी जाना जाता है। और इस विटामिन की कमी से नापुंसकता होती है, नापुंसकता इसी विटामिन की कमी से होती है, जिसका नाम है विटामिन ई। और विटामिन ए के बारे में कौन नहीं जानता है, इसका केमिकल नाम भी विटामिन का कभी-कभी पूछता है। विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है, केमिकली रेटिनॉल के नाम से जानते हैं। सबका केमिकल नाम भी याद रखिएगा। एंटी इन्फेक्शन विटामिन होती है, इसका नाम है एंटी इन्फेक्शन, इन्फेक्शन विटामिन होती है, एंटी इन्फेक्शन विटामिन होती है ये। और ये विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है या जीरोफेथलेमिया नामक बीमारी होती है, शुष्क छिपाक नामक बीमारी होती है जो आंख से रिलेटेड बीमारी है, आंख में सूखापन आ जाती है, उसी को कहते हैं जीरोफेथलेमिया कहा जाता है।
अब बताइएगा विटामिन के के बारे में तो बता दिया गया, विटामिन के जो होता है रक्त को थक्का बनने में मदद करता है। तो रक्त के उचित स्कंदन के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो विटामिन के हो गया। और बाकी सारे विटामिन के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स नामक बीमारी होती है और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी होती है। ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी होती है। अगर आपके पास समय है तो थोड़ा शेयर कर दीजिए, प्लीज प्लीज प्लीज, थोड़ा शेयर कर दीजिए, थोड़ा लाइक कर दीजिए तो बेटर रहेगा आपके लिए। और हम मोर देन बच्चों को मोर देन भेजिए, और आप लोग जितना ज़्यादा आप लोग जुड़ेंगे हमारे अंदर उतना ज़्यादा एनर्जी जगेगी, उतना ज़्यादा मैं कंटेंट्स दूंगा आपको, बोर्ड कम पड़ जाएगा, इतना कंटेंट्स मैं आपको दूंगा। लेकिन हाँ, एक ही सेट से आप सोचिएगा, आप सोचेंगे कि एक ही सेट से सब कुछ कंप्लीट हो जाए, नहीं, थोड़ा समय देना पड़ेगा आपको। कम से कम आपको पचास सेट मारिए आप लोग, अप टू डेट मेरे साथ पचास सेट रहिए। पचास सेट मारने के बाद में आपके अंदर एक आएगा अलग एनर्जी आएगा, थर्ड एनर्जी जगेगा धीरे धीरे, और जैसे ही थर्ड एनर्जी आपके अंदर जग जाएगी, आपके आप एकदम क्वेश्चन को, साइंस के क्वेश्चन को पकड़ पकड़ कर ढूंढ ढूंढ कर आप प्रहार कीजिएगा उस पर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। यहाँ प्रश्न का जवाब हो गया, विटामिन डी हो गया। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चनों में एक आ गया, आ गया आप लोगों के लिए अब उड़न खटोला, शानदार क्वेश्चन। देखिए <clears throat> कह रहा है कि 0.5 केजी वजन की एक गेंद को, बताइएगा कितना वजन का गेंद है, तो कहिएगा 0.5 केजी द्रव्यमान की एक गेंद को 20 मीटर ऊंची इमारत के शीर्ष से गिराया जाता है। भूमि पर पहुंचने से ठीक पहले गेंद की गतिज ऊर्जा क्या होगी? जी का मान लेना है 10, जी का मान कितना लेना है, 10 लेना है। समझिए इस सवाल को, कॉन्सेप्ट समझना है आपको, कॉन्सेप्ट समझिए आप लोग, कॉन्सेप्ट को समझिएगा बन जाएगा। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत आप लोग जानते हैं, ध्यान दीजिएगा, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत आप लोग जानते हैं कि ऊर्जा संरक्षित होती है, ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है, ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है। <clears throat> तो सवाल हमारा है कि यहाँ पर एगो एम द्रव्यमान की वस्तु है, यहाँ पर एम द्रव्यमान की एक वस्तु है, कुछ ऊंचाई पर है। तो जब हम लोग इस वस्तु को यहाँ पकड़े हुए हैं तो इसमें टोटल का टोटल स्थितिज ऊर्जा है, पोटेंशियल एनर्जी है, जो एम जी एच के बराबर है। तब बताएंगे जब यहाँ एम जी एच के बराबर है तब पूछा जाएगा कि महाशय क्या यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी है, तो कहिएगा नहीं सर, यहाँ काइनेटिक एनर्जी जीरो है, टोटल एनर्जी यहाँ पर जो है ना पोटेंशियल एनर्जी के रूप में है। लेकिन जब इसको यहाँ से छोड़ा जाएगा तो इसकी इसकी पोटेंशियल एनर्जी माने स्थितिज ऊर्जा का रूपांतरण गतिज ऊर्जा में होगा। लेकिन किसी भी बिंदु पर दोनों ऊर्जा को जोड़िएगा तो हर एक बिंदु पर ऊर्जा वही मिलेगा जो हाईएस्ट पॉइंट पर था, पीई के बराबर एम के बराबर। हाँ, लेकिन कुछ गिर जाने के बाद पीई निकालिएगा तो वहां पर पी पीई कम आएगा, वहां पीई कम आएगा और वो जो कमी होगा उसकी पूर्ति कौन कर रहा है, काइनेटिक एनर्जी कर रहा है। तो आप ऐसा कीजिए ना, एम द्रव्यमान की ये वस्तु है तो यहाँ पर हाईएस्ट पॉइंट पर जितना ऊर्जा होगा, निचलका बिंदु पर भी जमीन से टकराने के कुछ क्षण पहले भी उसमें उतना ही ऊर्जा होगा, उसमें उतना ही ऊर्जा होगा। तो आप बताइएगा, कह दिया जाएगा कि गेंद में <clears throat> इमारत के शीर्ष पर, हम यहाँ लिख रहे हैं इमारत की, इमारत के शीर्ष पर, इमारत के शीर्ष पर, शीर्ष पर कहा जाएगा कि गेंद में, इमारत के शीर्ष पर गेंद में कहेंगे कि पोटेंशियल एनर्जी कितना के बराबर हो जाएगा, एम जी एच के बराबर। एम का मान कितना हो गया, तो 0.5 हो गया, 0.5 हो गया, जी का मान 10 है और ऊंचाई कितना है, 20 मीटर हो गया। तो 20 दहिया 200 का आधा कहिएगा 100 जूल होगा, तो कह देंगे ये 100 जूल होगा। कहेंगे कि शीर्ष पर पूछ रहा है, यहाँ काइनेटिक एनर्जी का मान 0 होगा और दोनों ऊर्जा को जोड़ दिया जाएगा तो पोटेंशियल आपका दोनों ऊर्जा को जोड़ देंगे तो यहाँ पर हमारा कुल ऊर्जा हो जाएगा। तो कह रहा है कि गतिज ऊर्जा क्या होगी पहुंचने के ठीक पहले, जब वहां से गिराया जा रहा है तो वहां टोटल एनर्जी जो है हमारा कितना, कितना है, 100 जूल है। तो वही एनर्जी नीचे में भी होगा, लेकिन अंतर यही है कि ऊपर में पोटेंशियल एनर्जी तो नीचे में काइनेटिक एनर्जी होगा। देखिए इसी चीज को मैं यहाँ पर आंसर तो आपका यहीं पर हो जाएगा, ये <coughs> हमारा आंसर यहीं पर हो गया, लेकिन इस समझिए इसको। कह रहा है कि टोटल ऊंचाई कितना दिया हुआ है, तो कहिएगा टोटल ऊंचाई दिया हुआ है, यहाँ पर हमारा टोटल ऊंचाई दिया हुआ है 20 मीटर दिया हुआ है। <coughs> यहाँ पर m द्रव्यमान की वस्तु है, यहाँ पर m द्रव्यमान की वस्तु है, m का मान दिया हुआ है 0.5 केजी है और ये नीचे में आ रहा है। तो ये बताइएगा यहाँ पर पूछेंगे कि v का मान क्या होगा। यहाँ पर जब v का मान निकल जाएगा जब टकराने के कुछ क्षण पहले, तब यहाँ काइनेटिक एनर्जी निकल जाएगा। तब बताइएगा यहाँ पर v का मान निकालना है ना, तो कहिएगा v स्क्वायर बराबर u square plus two G H वाला सूत्र लगा दीजिएगा। U का मान जीरो का स्क्वायर प्लस दो गुने g का मान दस गुने ऊंचाई कितना है, तो कहिएगा बीस है। तो बीस दहिया दो सौ दूना, बीस दहिया दो सौ दूना चार सौ हो जाएगा, चार सौ आ गया। तो दो गुने जी गुने बीस माने चार सौ आ गया भी स्क्वायर का मान। तो हम कह देंगे कि अब यहाँ पर बताइए काइनेटिक एनर्जी का मान कितना हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी बराबर हो गया एक बटा दो हाफ एम भी स्क्वायर, एम का मान भी एक बटा दो और गुने भी स्क्वायर का मान 400 आ गया। तो अब बताइएगा कितना आएगा, 100 जूल आंसर आ जाएगा, 100 जूल आया, आया कि नहीं, 100 जूल आ गया, 100 जूल आ गया। इस कंसेप्ट को माइंड में खाली रखिएगा तो दम सवाल आपकी एकदम कहीं नहीं इर्द गिर्द आपका नहीं टिक पाएगा। एकदम डायरेक्ट सोचिएगा, डायरेक्ट अटैक कीजिएगा, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत के अनुसार ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट, यह सिर्फ एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित होता है, ट्रांसफर होती है। तो बताइएगा आपके प्रश्न का जवाब हो जाएगा 100 जूल हो जाएगा, 100 जूल हो जाएगा। इमारत की शीर्ष पर गेंद में जितना ऊर्जा होगा, तो इमारत के शीर्ष पर कौन ऊर्जा होगा, पोटेंशियल एनर्जी। तो जमीन से टकराने के कुछ क्षण पहले वो टोटल एनर्जी नीचे आ जाएगा, लेकिन काइनेटिक एनर्जी के रूप में रहेगा। बस अंतर यही है यहाँ पर, और कुछ भी नहीं है। बहुत शानदार क्वेश्चनों में एक हो गया यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, हमारा सवाल अगला आ गया। अगला देखिए सवाल आपके पास पड़ा हुआ है, धातु के धातु के एक समान चालक का प्रतिरोध। सुनिए, धातु के एक समान चालक का प्रतिरोध, एक समान चालक का प्रतिरोध माने कि धातु का जो तार है हर एक जगह इसकी मोटाई क्रॉस सेक्शन एरिया सेम है। तो बताइएगा प्रतिरोध क्या होता है, तो कहिएगा प्रतिरोध जो होता है ये होता है लंबाई का समानुपाती होता है। कहेंगे कि ये जो होता है एरिया का उल्टा होता है, एरिया का उल्टा होता है। प्रतिरोध धात्विक चालकों का प्रतिरोध तापमान के बढ़ने से बढ़ जाता है, टेम्परेचर के बढ़ने से प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ता है। दोनों को मिला देते हैं तो मिल जाता है आर बराबर रो एल बटा ए मिल जाता है। रो का मतलब होता है विशिष्ट प्रतिरोध, रो का मतलब होता है रोना नहीं, विशिष्ट प्रतिरोध कह दीजिएगा। इसका मतलब होता है विशिष्ट प्रतिरोध कह दीजिएगा, या इसी का नाम है प्रतिरोधकता, इसी को बोलते हैं प्रतिरोधकता कहते हैं, इंग्लिश में रेसिस्टिविटी कहते हैं, जो पदार्थ के मटेरियल का गुण होता है। ये ये पदार्थ के मटेरियल का गुण है। ये कहिएगा कि पदार्थ के मटेरियल का गुण है, ये पदार्थ के मटेरियल का गुण है। ये हर एक मटेरियल का रो अलग अलग होता है, मटेरियल का ये गुण होता है, प्रॉपर्टीज है ये। यूनिट इसका पूछा जाएगा कि यूनिट क्या होता है, तो ओम इंटू मीटर होता है, ओम गुने मीटर होती है। तो वही सवाल यहाँ पर है। देखिए हम कुछ ज़्यादा ही लिख दिया आपके लिए, कुछ ज़्यादा ही लिख दिए हैं। सब लोगों का ऑप्शन नंबर डी आ रही है, जरा हम भी देख लेते हैं, बहुतों का ऑप्शन एक आ रहा है, चलिए देख लेते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर क्या है आ रहा है, ध्यान देना वाली बात है। यहाँ धातु के एक समान चालक का प्रतिरोध डैश होता है, कहिएगा इसके क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती। देखिए क्षेत्रफल का एरिया का उल्टा हुआ, एरिया का उल्टा माने तार जब मोटा होगा तार जब मोटा होगा तब प्रतिरोध कम होगा, तार जब पतला होगा प्रतिरोध ज्यादा होगा। तार की लंबाई बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ेगा, लंबाई घटाने से घटेगा। लेकिन अब ये भी देखना पड़ेगा कि लंबा खींच कर बढ़ा रहे हैं कि जोड़ कर बढ़ा रहे हैं। तो बताइएगा क्षेत्रफल का व्युत्क्रमानुपाती inversely proportional to its area, area का है, सही बात है। इसकी वैद्युत प्रतिरोधकता रेसिस्टिविटी, यही ना रेसिस्टिविटी है हमारा, प्रतिरोधकता को रेसिस्टिविटी कहते हैं कि व्युत्क्रमानुपाती नहीं, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रो का ना हो गया, व्युत्क्रमानुपाती नहीं है, समानुपाती है। इसकी लंबाई का व्युत्क्रमानुपाती, अरे भाई यहाँ तो लिखा हुआ है लंबाई का सीधा है यहाँ पर, और फिर करें कि क्षेत्रफल का अनुक्रमानुपाती, क्षेत्रफल का सीधा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, माने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्षेत्रफल का नहीं, गलत है। हमारे प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर एक आ गया। ऑप्शन नंबर एक होगा। एक वाले जितने भी हमारे श्रद्धालु हैं एकदम करेक्ट हैं, एकदम सही हैं, जिसमें हम एक बार कमेंट्स देख लेते हैं। चलिए देखिए बहुतों लोगों का एक आने लगा। देखिए आप लोग जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं वो डायरेक्शन को मोड़ना है, थोड़ा सा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को आना ला, लाना है, कॉन्सेप्ट के अनुसार आपको पढ़ाई करना है। थोड़ा कॉन्सेप्ट कीजिए क्लियर, तब बनेगा आपसे एकदम फटाफट। चल थ्योरी क्लास लाऊंगा मैं, हम जानते हैं आप लोगों का थ्योरी क्लास बिना आप लोग थोड़ा अधूरा नजर आ रहे हैं, थ्योरी क्लास लाऊंगा, ओके टेंशन नहीं लीजिए, थ्योरी क्लास दूंगा। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन, सात नंबर क्वेश्चन। आज क्वेश्चन थोड़ा लग रहा है कि थोड़ा दम है क्वेश्चन में, दम नहीं पूरा दम है क्वेश्चन में, पते नहीं चल रहा है कि हम बोले ना कि शुरू से जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन थोड़ा दमदार होते चला जाएगा। चलिए सात नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर और जवाब आपके मैं स्क्रीन पर देखना चाहता हूं, अपोजिट वाले स्क्रीन पर। बताइए फटाफट, यहाँ देखिए, बताइए जल्दी बताइए। कह रहा है कि सौ ग्राम के एल्युमिनियम के टुकड़े, सौ ग्राम एल्युमिनियम के टुकड़े, इसका विशिष्ट प्रतिरोध दे दिया है। देखिए यहाँ पर विशिष्ट प्रतिरोध दे दिया है, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हीट दिया हुआ है, यहाँ पर एसआई पद्धति में दिया हुआ है। का ताप 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए इसे कितनी उष्मा दी जानी चाहिए। सुनिए, हमारे पास एल्युमिनियम का एगो टुकड़ा है जिसका विशिष्ट प्रतिरोध दिया हुआ है, स्पेसिफिक हीट दिया हुआ है, स्पेसिफिक हीट दिया हुआ है और वो भी एसआई पद्धति में दिया हुआ है। <coughs> तो कह रहा है कि उसके टेम्परेचर को 10 डिग्री सेल्सियस, उसके टेम्परेचर को 10 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने के लिए कितना उष्मा चाहिए, कितना उष्मा चाहिए। तो याद रखिएगा, जैसे आपके पास पानी ही है, अगर पानी के टेम्परेचर को बढ़ाना है तो पानी को बोलिएगा कि ये पानी चलो अपने टेम्परेचर को बढ़ा लो, तो बढ़ा लेगा नहीं, उसको उष्मा दीजिएगा। तो कितना उष्मा दिया जाएगा कि वो अपना टेम्परेचर यहाँ से वहां लेकर चला जाएगा।
तो इस तरह का सवाल रहेगा ना तो सबके लिए सेम अप्लाई कीजिएगा। कहिएगा <coughs> पदार्थ द्वारा ग्रहण की गई उष्मा या इसे कितनी उष्मा दी जानी चाहिए, तो उष्मा ग्रहण जो होता है Q बराबर होता है एम एस और डेल्टा थीटा होती है। यहाँ पर आप ये भी कह सकते हैं एम एस डेल्टा थीटा के जगह पर theta two minus theta one, theta two minus theta one कर दीजिएगा। जहां एस बराबर होता है विशिष्ट उष्मा, एस बराबर विशिष्ट उष्मा हो गया, स्पेसिफिक हीट हो गया। अब बताइएगा एम का मान आपके सवाल में दिया हुआ है 100 ग्राम है, तो ये हमारा दिया हुआ है हमारा सीजीएस में, यहाँ विशिष्ट उष्मा दे दिया गया एसआई में और हमारा ऑप्शन दिया गया है जूल में, <coughs> माने एसआई में दिया गया है। तो हम क्यों ना 100 ग्राम को केजी में बदल दें, तो बदल दीजिए भाई 100 ग्राम को केजी में, तो 100 बटा एक हजार कर दीजिएगा और गुने एस का मान दिया हुआ है जो लिख दीजिएगा, तो कहिएगा 900, ये हमारा एसआई में दिया है। और बताइए थीटा टू का मान कितना है, <coughs> कहिएगा 10 है, तो मतलब कि थीटा वन का मान क्या होगा, तो जीरो होगा। थीटा वन का मान जीरो होना चाहिए, जीरो होगा। <coughs> तो तापों में अंतर जो हो गया 10 का हो गया, तापांतर 10 का हो गया। अब इसको काट छांट कर दीजिए आप, काट छांट कर दीजिएगा तो ये तीन जीरो से यहाँ पर दो जीरो यहाँ, एक जीरो यहाँ कट गया, तब बताइए कितना आ गया, तो कहिएगा 900 जूल आ जाएगा। 900 जूल आपके प्रश्न का जवाब हो गया और सीबीटी टू का क्वेश्चन हो गया। ये हो गया सीबीटी टू, 900 जूल हो जाएगा आंसर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, आगे आ जाते हैं। सब लोगों का पेन का कलर बदल दीजिए सर, ओके ओके ओके, बदल दिया जाएगा। 900 जूल आ गया, 90 जूल नहीं भाई, 900 जूल आएगा, सब लोगों का 900 आ रही है ना। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल भी अपने आप में एक मायने रखता है, बहुत अच्छा सवाल है और आप लोग जल्दी जल्दी कर दीजिएगा सवाल का जवाब। कह रहा है कि जब एक नाविक आगे की दिशा में कूदता है, जब नाव पर से नाविक कूदता है तो नाव को धक्का देता है, तो नाव भी उसको धक्का देता है। तो आप कर रहे हैं क्रिया तो वो कर रहा है प्रतिक्रिया। तो प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। न्यूटन का थर्ड लॉ यही ना है, प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। <coughs> अब बताइएगा, ध्यान दीजिएगा, तो कह रहा है कि जब एक नाविक आगे की दिशा में कूदता है तो नाव पीछे की तरफ हट जाती है। यह उदाहरण न्यूटन के कौन से नियम को दर्शाता है? तो कहिएगा थर्ड लॉ को बतलाता है। थर्ड लॉ से बल का गुण प्राप्त होता है, थर्ड लॉ से हमें बल का गुण प्राप्त होता है। दूसरा नियम से बल का परिभाषा, कहिएगा बल का परिभाषा प्राप्त होता है, डिफिनेशन ऑफ फोर्स प्राप्त होता है। और यही ना नियम है हमारा, एफ बराबर एम ए है, एफ बराबर एम ए हो गया। बताइएगा गति का पहला नियम, इसको जड़त्व का नियम भी कहा जाता है, जड़त्व का, जड़त्व का नियम भी कहा जाता है, लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। और कहिएगा जड़त्व किसका ज्यादा होता है? जिसका द्रव्यमान ज्यादा होता है उसका जड़त्व भी ज्यादा होता है। जड़त्व का माप कौन करता है? वस्तु का द्रव्यमान करता है। तो ये बताइएगा फर्स्ट लॉ से बल का परिभाषा, कहिएगा बल का परिभाषा प्राप्त होता है, डिफिनेशन, बल का परिभाषा प्राप्त होता है, डिफिनेशन प्राप्त होता है। सेकंड लॉ से बल का परिमाण प्राप्त होता है, एफ बराबर एम ए प्राप्त होता है। और थर्ड लॉ से बल का गुण प्राप्त होता है। और थर्ड लॉ के से बल का गुण प्राप्त होने का मतलब ये हुआ कि बल प्रकृति में कभी भी स्वतंत्र नहीं होता है, जब भी रहता है क्रिया और प्रतिक्रिया के रूप में रहता है, एक्शन और रिएक्शन के रूप में रहता है। अब बताइएगा यहाँ पर हमारा और बहुत सारे हम लोग जब हम लोग लॉ ऑफ मोशन देखेंगे, गति का नियम पढ़ेंगे, तो गति के नियम में न्यूटन साहब के द्वारा दिया गया था फर्स्ट लॉ, सेकेंड लॉ और कौन लॉ, थर्ड लॉ होती है ये हमारा। तो हम लोग और सारे डिटेल्स देखेंगे। भाई बताइएगा तीसरा नियम से बल का गुण प्राप्त होता है, और बल का गुण यही है कि प्रकृति में कभी भी स्वतंत्र नहीं रहता है, जब भी रहता है क्रिया और प्रतिक्रिया के रूप में रहता है, एक्शन और रिएक्शन के रूप में रहता है। चलिए प्रश्न का सही जवाब हो गया ऑप्शन नंबर एक। चलिए आ गया Biology का आपका Chemistry का क्वेश्चन आ गया। देखिए एकदम बैक टू बैक आप लोग को एकदम क्लियर किया जा रहा है। थोड़ा आप लोग शेयर कर दीजिए यार, शेयर कर दीजिए, थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, उधर उधर छींट छाट दीजिए तो नहीं। यूट्यूब लोको पायलट, लोको पायलट पर कब्जा कर लेना है आप। बारह हजार आरपीएफ आ गया है, आरपीएफ आ गया तो अब लोको पायलट आएगा। इस सबको लिए प्रिपरेशन करना है, सबको सबको दम इस बार ड्राइवर बना देना है, एएलपी बना देना है, जीडीसी एग्जाम फिर जीडीसी हम ही करवाएंगे, जीडीसी एग्जामिनेशन पास करवाएंगे, फिर ले जाएंगे आगे तक, प्रमोशन कराते कराते कहाँ लेकर चले जाएंगे इन लोगों को। देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन को क्या कहा जाता है? संतृप्त का मतलब सेचुरेटेड, संतृप्त का मतलब सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का मतलब कि वैसा हाइड्रोकार्बन, वैसा हाइड्रोकार्बन जिसके कार्बन कार्बन परमाणु के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। सिंगल बॉन्ड वाले को संतृप्त कहेंगे, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड रहेगा उसको असंतृप्त कहेंगे। तो कहेंगे कि हाइड्रोकार्बन होती है। यहां पर देखिएगा हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन जो होता है जिसको एससी कहा जाता है, ये होता है एगो संतृप्त, एक होता है संतृप्त हाइड्रोकार्बन होती है और एक होता है असंतृप्त, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होती है, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होती है। एगो संतृप्त और एगो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होती है। इंग्लिश में इसी का नाम है सेचुरेटेड और इसका नाम है अनसेचुरेटेड। इसको कह दीजिएगा सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कह दीजिएगा और इसका नाम है अनसेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कह दीजिएगा इसको। और इसमें कहिएगा कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। कहिएगा कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच, कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच, परमाणुओं के बीच के बीच जो होता है सिंगल बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड होती है। जैसे में देखिएगा एल्केन श्रेणी के सभी सदस्य, एल्केन श्रेणी के, के सभी सदस्य, सभी सदस्य कह दीजिएगा। और एल्केन श्रेणी के जितने भी सदस्य हैं इसका जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two होती है, C N H two N plus two होती है। और यहाँ पर बताइएगा इसमें कह दीजिएगा डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है, ये कह दीजिएगा डबल बॉन्ड या इसी में कहिएगा या ट्रिपल बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होती है। और इसमें आता है एल्कीन, एल्कीन एल्काइन श्रेणी के सभी सदस्य होता है। एन रहेगा, सुनिए अब ध्यान दीजिएगा आप लोग, कोडिंग समझिए अब आप लोग। एन रहेगा तो सिंगल बॉन्ड रहेगा, एन रहेगा तो सिंगल बॉन्ड रहेगा, इन रहेगा तो कहिएगा डबल बॉन्ड रहेगा, और वाई एन ई रहेगा तो कहिएगा ट्रिपल बॉन्ड रहेगा। तो <coughs> यहाँ देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन के कार्बन कार्बन परमाणु के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। अगर कह दिया जाए असंतृप्त में तो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है, जैसे एल्कीन और एल्काइन होती है। तो कह रहा है कि सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को क्या कहा जाता है, और इसको हम लोग एल्केन को, एल्केन को हम लोग पैराफिन भी कहते हैं, paraffins, P A R A double F I N S, paraffins भी कहा जाता है। तो बताइए एल्काइन कहते हैं, नहीं ट्रिपल बॉन्ड होता है इसमें, इसमें आपका सिंगल बॉन्ड होता है। तो right option is B number.
आइसोमर का मतलब होता है समावयी होती है। समावयी का मतलब होता है, समावयी का मतलब आइसोमर होती है। देखिएगा, कहने का मतलब ये हुआ कि जिसका आणविक सूत्र समान हो लेकिन संरचना सूत्र भिन्न भिन्न हो, वे एक दूसरे के आइसोमर होते हैं और ये घटना क्या कहलाता है, समवायता। जैसे कि ब्यूटेन के दो गो समावयी होती है, नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होती है, वो अलग चीज होती है। ये दोनों समावयी का मतलब कि आणविक सूत्र समान लेकिन संरचना सूत्र अलग अलग, संरचना सूत्र अलग अलग होता है। चलिए आगे आ जाते हैं हम लोग। इसमें हमारा क्या है ये हमने लिख दिया यहाँ पर और बाकी मैंने आंसर कर दिया यहाँ पर। दस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। <coughs> देखिए, किसके निर्माण में क्लोरीन गैस का उपयोग किया जाता है? किसके निर्माण में क्लोरीन गैस का उपयोग किया जाता है? बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा है। बेकिंग सोडा का सूत्र तो होता है N A H C O three, इसी का नाम है sodium bicarbonate, sodium bi bicarbonate कहा जाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट कहिएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट, इसी का नाम है बेकिंग सोडा, इसी को कहते हैं बेकिंग सोडा कहा जाता है, या इसी का नाम है आपका खाने वाला सोडा, खाने वाला सोडा कहा जाता है। सारा ऑप्शन आपके लिए क्वेश्चन है। ये पाउडर जो होता है ना, बेकिंग पाउडर, कहिएगा N A H C O three और प्लस टार्टेरिक अम्ल का मिश्रण, टार्टेरिक अम्ल का ये मिश्रण होता है, ये टार्टेरिक अम्ल इसमें मिला हुआ रहता है। तो कहिएगा खाने वाले सोडा में टार्टेरिक अम्ल मिला दिया जाएगा तो वो पाउडर कहलाता है, बेकिंग पाउडर होता है। लेकिन ये हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट हुआ, या इसी का नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहा जाता है, इसी को कहते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, इसी का नाम है sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate के नाम से भी जाना जाता है इसी को, खाने वाले सोडा को। और यहाँ पर वॉशिंग पाउडर, वॉशिंग पाउडर जो होता है ना, <coughs> वॉशिंग सोडा होती है, वॉशिंग सोडा, तो इसका सूत्र होता है आपका N A two C O three into दस वाटर मॉलिक्यूल होती है। और ये होता है ब्लीचिंग पाउडर। तो कहिएगा शुष्क, कहिएगा शुष्क बुझे हुए चूने के ऊपर, शुष्क बुझे हुए चूने के ऊपर, चूने के ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर, क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर, प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है, प्राप्त होती है ये। तो याद रखिएगा शुष्क बुझे हुए चूने के ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है। और यहाँ पर समझिए, शुष्क बुझा हुआ चूना का सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस क्लोरीन, और यहाँ पर एट लगभग 40 डिग्री सेल्सियस तापमान पर, तो ये बन जाता है सी ए ओ सी एल टू और प्लस एच टू ओ, इसी का नाम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं। तो किसके ऑक्सीक्लोराइड को हम लोग ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं? यही है हमारा ब्लीचिंग पाउडर, इसी को कहते हैं ब्लीचिंग पाउडर कहा जाता है। बहुत डिटेल्स कर दिया गया आपके लिए ताकि आपसे क्वेश्चन नहीं छूटे, आपसे आपसे क्वेश्चन नहीं छूटे, क्वेश्चन नहीं छूटनी चाहिए आपसे। तो कहा जाएगा कि शुष्क बुझा हुए चूना का सूत्र क्या होता है? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। आ इसके ऊपर में क्या, इसके ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने से, सी एल टू गैस प्रवाहित करने से ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण होता है, जिसको केमिकली कहा जाता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड के नाम से जाना जाता है। और प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी ही होगा, किसके निर्माण में क्लोरीन गैस का उपयोग किया जाता है। तो प्रश्न का सही जवाब आपका मिल गया यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। बाकी सारा हमने डिटेल्स में लिख दिया है। बेकिंग पाउडर में और बेकिंग सोडा में जमीन आसमान का फर्क है, दोनों को एक समान नहीं कहिएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पर ये बात समझ लीजिए, गांठ बांध लीजिए, ये पाउडर हो गया, ये सोडा हो गया खाने वाला जिसको सोडियम बाइकार्बोनेट, और ये होता है सोडियम बाइकार्बोनेट और टार्टरिक अम्ल का मिश्रण होती है ये। चलिए कदम में कदम मिलाकर चलिए यार, कदम में कदम मिलाकर चलिए, मैं आपको वो वर्दी पहना दूंगा जिसकी आपको चाहत है। चलिए बाएं से दाएं बढ़ती परमाणु संख्या के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सही है बताइएगा। आवर्त में देखिए, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर लगातार परमाणु संख्या बढ़ता है। जैसे देखिए ना, हम लोग बात करते हैं सेकंड आवर्त की बात करते हैं, सेकंड आवर्त में कौन कौन आता है तो कहिएगा लिथियम आता है, बेरिलियम आता है, बोरोन हो गया, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन हो गया। ये बताइएगा इसका परमाणु संख्या जो होता है तीन हो गया, इसका चार हो गया, इसका पाँच हो गया, इसका छः हो गया, इसका सात हो गया, इसका आठ हो गया, ये नौ हो गया, और ये हो गया हमारा, ये हमारा हो गया नौ हो गया, और ये हमारा हो गया दस। तो बताइए आवर्त में बाएं हो गया, यहाँ पर हो गया ये बाएं हो गया, और इस साइड में हो गया क्या हो गया, दाएं हो गया। तो आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर ये बताइए आवर्त सारणी को ऐसे देखिएगा ना, तो ये बायां हो गया, ये दायां हो गया। बाएं से दाएं जाने पर कह रहा है कि परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम को के लिए कौन सही है, तो हीलियम है, हाइड्रोजन है, नहीं पहले हाइड्रोजन होना चाहिए तब हीलियम होना चाहिए, गलत हो गया। कह रहा है कि सोडियम नियॉन, सोडियम का ग्यारह है, नियॉन का हमारा दस होता है, नहीं सोडियम का ग्यारह है, नियॉन का दस होता है, नहीं हमारा निश्चित आवर्त में होना चाहिए। बेरिलियम बोरोन, देखिए बेरिलियम का हो गया चार और बोरोन का हो गया पाँच। Right option is C number option सही है।
ऑप्शन नंबर सी सही है आपका, ऑप्शन नंबर एकदम सी करेक्ट ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, ये प्रश्न का जवाब हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाइएगा। मनुष्य में श्वसन वर्णक किसको कहा जाता है? हमारे शरीर में श्वसन वर्णक की बात करते हैं, रेस्पिरेटरी पिगमेंट हमारे शरीर का हीमोग्लोबिन है। हमारे शरीर का रेस्पिरेटरी पिगमेंट हीमोग्लोबिन कहलाता है, हीमोग्लोबिन होती है। तो आप बताइएगा हीमोग्लोबिन जो होती है, हीमोग्लोबिन देखिए यहाँ पर मिस्टेक है, इधर का इधर हो गया है, इधर का इधर आना चाहिए, तो ये वाला इधर आएगा और ये वाला हमारा इधर जाएगा, तो ये गलत हो गया है। हीमोग्लोबिन कर दीजिएगा। तो हीमोग्लोबिन जो होता है रेस्पायरेटरी, रेस्पायरेटरी पिगमेंट के नाम से जानते हैं इसको, रेस्पिरेटरी पिगमेंट कहा जाता है। और याद रखिएगा इसी को कहते हैं ऑक्सीजन कैरियर, ऑक्सीजन कैरियर के नाम से भी जाना जाता है। और एक बात बताइएगा, हीमोग्लोबिन जो है एक अणु है, हीमोग्लोबिन एक अणु है। और याद रखिएगा लोहा और प्रोटीन से बना होता है, लोहा प्लस प्रोटीन से बना होता है, लोहा और प्रोटीन से बना होता है ये, लोहा और प्रोटीन से बना होता है ये। <clears throat> याद रखेंगे ये आरबीसी में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जो होता है आरबीसी में प्रेजेंट होता है, ये आरबीसी में प्रेजेंट होता है, पाया जाता है। तो ये बात आप समझ लीजिएगा कि हमारे बॉडी का रेस्पिरेटरी पिगमेंट कौन होती है, हीमोग्लोबिन होती है। क्लोरोफिल नहीं, क्लोरोफिल जो होता है प्लांट्स में होती है, तो ये कह दीजिएगा प्लांट्स की बात किया जाए, प्लांट्स में होती है ये। क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाया जाता है, धातु तत्व कहिएगा, धातु तत्व इसमें मैग्नीशियम होती है, एमजी होती है। क्लोरोफिल का काम है प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण करना, इसका काम है प्रकाश ऊर्जा को एब्जॉर्ब करने का काम करता है, प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण कहिएगा, प्रकाश ऊर्जा का, प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण करता है ये, जिसका नाम है क्लोरोफिल जिसको कहा जाता है। अब यहाँ पर देखिएगा मेलानिन पिगमेंट पाई जाती है, मेलानिन पिगमेंट हमारे बॉडी में भी होती है, बॉडी में होती है। रोडोप्सिन होती है, रोडोप्सिन जो होती है यह हमारा रोडोप्सिन जो होती है ये इसमें विटामिन पाया जाता है, जनरली विटामिन ए का अच्छा सोर्स होती है वो। कुछ मोटिवेशन दीजिए सर, लगता है इधर उधर बितर हो गया। नहीं नहीं नहीं, बितरना नहीं है, इधर उधर छितरना नहीं है, अपने लक्ष्य की ओर खाली ध्यान रखना है। और यही मैं लक्ष्य आपको दिखला रहा हूँ, ये मैं जो कंटेंट्स आपके लिए दे रहा हूँ ये सारा आपके लक्ष्य की ओर ले जाने वाला है। आपके लिए रास्ता तैयार कर रहा हूँ, आपके लिए ट्रैक तैयार कर रहा हूँ, आपके लिए पटरी बिछा रहा हूँ, ताकि इस पटरी पर आप चल सकिए, इधर उधर भ्रमित नहीं हो कि जंगलों में मत भटकिए आप। मैं इसके लिए कह रहा हूँ आपको, यही तो रास्ता है आपके लिए, यही तो आपका लक्ष्य है। इसको आप गेन कीजिए, इससे प्यार कीजिए, आप इससे प्यार कीजिए, बेपनाह प्यार कीजिए इससे आप।
चलिए देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए एक और प्यार करने के लिए आपके लिए आ गया। ये तो हीमोग्लोबिन हो गया ना हमारे शरीर का, ये रेस्पिरेटरी पिगमेंट होती है। आ गया आपके लिए बहुत प्यार करने वाला, दिल से लगा कर रखने वाला, कलेजे के पास साट कर रखने वाला आ गया। आगे आ गया गति का दूसरा समीकरण, गति का दूसरा समीकरण संबंध दर्शाता है। अब कहिएगा कि सर ये तो अब गति का समीकरण क्या है, गति का नियम क्या है, तो कहिएगा गति का समीकरण इटली के महान वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली ने दिया था। कौन दिया था? तो कहिएगा गति का समीकरण गैलीलियो गैलीली ने दिया था, लेकिन गति का नियम न्यूटन ने दिया था और ग्रह गति का नियम केपलर ने दिया था। ऐसे रहेगा तो सोच लेना है आपको। तब बताइएगा गति का समीकरण, कहिएगा कि गति समीकरण की बात करते हैं, गति समीकरण की बात किया जाए, कलम थोड़ा ऐसे चलता है क्या बॉडी? हम्म गति समीकरण की बात करते हैं तो गैलीलियो गैलीली ने दिया था, गैलीलियो गैलीली ने दिया था ये, गैलीलियो गैलीली ने दिया था ये। और बताइएगा गति के तीन गो समीकरण है हमारा, गति के तीन समीकरण, मैं जो लिख रहा हूं उसको समझना है। गति का पहले सिंपल समीकरण लिख दीजिएगा, सिंपल, जो आप लोग सिंपली पढ़ना चाहते हैं, टू द पॉइंट पढ़ना चाहते हैं, सिंपल लिख दीजिए आप लोग। तब पहला समीकरण हमारा ये है, देखिए पहला समीकरण हम ये देखने जा रहे हैं, पहला हमारा ये है v बराबर u प्लस ए टी कर दीजिएगा, ये पहला समीकरण है। और याद रखिए मैं आपको दे रहा हूं रूल, मैं आपको वो रूल दे रहा हूं जिसको आप याद रखेंगे, हमेशा याद रहेगा। तो गति का सिंपल समीकरण लिख दीजिएगा, शैलेंद्र कुमार का रूल है वो लिख लीजिए आप लोग। तो देखिएगा अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, पहला लेटर क्या है, अंतिम लेटर क्या है, उस पर विचार कीजिए आप लोग, उसी के बीच के संबंध को वो बतलाएगा। पहला लेटर क्या है, अंतिम लेटर क्या है, उसी के बीच के रिलेशन को वो बतलाएगा। तभी का मतलब हो गया वेग, बताइएगा पहला यही ना है, और अंतिम क्या है, समय है, अंतिम क्या है, समय। ये दोनों के बीच के संबंध को बतलाएगा, वेग और समय के बीच के संबंध को पहला समीकरण बतलाएगा, वेग और समय। तो कहिएगा फर्स्ट हमारा बतलाएगा ये, तो कहिएगा फर्स्ट बतलाएगा ये, हो गया। और बताइएगा दूसरा समीकरण हमारा हो गया s बराबर U T plus half A T square, U T plus half A T square है हमारा। वैसे ही सोचना है आपको, जो मैं बताया हूं आपको वैसे ही सोचना है। और बताइए एस का मतलब होता है स्थिति, एस का मतलब स्थिति हो गया, दूरी हो गया, और चाहे आप विस्थापन भी कह सकते हैं इसको।
चाहे पोजीशन भी कह सकते हैं, स्थिति को पोजीशन, और टी का मतलब हो गया समय। तो अब बताइएगा ये दूसरा समीकरण जो है स्थिति और समय के बीच के संबंध को बतलाएगा। तो स्थिति और समय के लिए हमारा थर्ड नंबर हो गया। तो कहिएगा यह हमारा सेकंड हमारा हो गया, सेकंड ना हो गया, ये हमारा सेकंड के लिए हो गया, हमारा सेकंड नंबर हो गया, सेकंड सेकंड के लिए हो गया। और हमारा तीसरा समीकरण देखिए क्या है हमारा, हमारा तीसरा यहाँ पर जो है ना, तीसरा जो हमारा है इक्वेशन जो है वी स्क्वायर बराबर हो गया U square plus two A S है। ए भी का मतलब हो गया वेग, और बताइए एस का मतलब होता है, एस का मतलब हो गया स्थिति, एस का मतलब स्थिति हो गया। तो अब बताइएगा स्थिति और वेग के बीच के संबंध को बतलाता है, तो ये कह दीजिएगा ये थर्ड होती है, ये थर्ड हो गया हमारा, ये ये हमारा थर्ड हो गया, यहाँ पर हमारा थर्ड हो गया ये। चलिए अब आप लोग नहीं भूलेंगे ना, यस नो में जवाब दीजिए, सिंपल लिख लीजिएगा, पहला लेटर क्या है, अंतिम लेटर क्या है, उसी के बीच के संबंध को बतलाएगा। पहला क्या है, पहला क्या है। देखिए एक स्टूडेंट कहना है कि सर मैं बहुत परेशान हूँ, कुछ मोटिवेशन दीजिए, लगता है कि सब कुछ इधर उधर बितर गया। कुछ नहीं बितरना है, जीरो से शुरू करो यार, जीरो से शुरू करो। आप हमसे पढ़िए तो आप समझिए कि हम कुछ नहीं जानते हैं, आप समझिए कुछ नहीं जानते हैं, तब आप समझने की कोशिश कीजिएगा, आप जानने की कोशिश कीजिएगा, चक्रव्यूह को एकदम भेदने की कोशिश कीजिएगा। चक्रव्यूह के अंदर जाना है और भेद कराना है, भेद कराना है, मैदान में जाना है और जंग जीत कराना है। और वही एक अच्छा सिपाही होता है जो मैदान में जाता है और बढ़िया से प्रॉपर डायरेक्शन से एकदम एक स्ट्रेटजी के वजह से के अथी से आप मान के मान के निश्चित ढंग से, सिस्टमेटिक ढंग से वो अपने काम को करता है, वही विद्यार्थी सफल होती है। मैंने अपने इतिहास में इस चीज को देखा है। चलिए आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से किसी को कोई परेशानी नहीं, मस्त है, एकदम ओके है। हाँ इंग्लिश में दूरी को भी लिख सकते हैं, दूरी, हाँ इंग्लिश में स्थिति को दूरी भी लिख सकते हैं, क्या है नहीं, हम नहीं कहें स्थिति दूरी विस्थापन सब तो लिख दिए हैं हम यार। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो बताइए प्रश्न का जवाब कौन बन गया? अरे जवाब कहाँ हो गया, दूसरा कहाँ है? तो कहिएगा दूसरा समीकरण ये है, दो नंबर पर है, स्थिति और यहाँ पर हमारा समय को बतलाएगा, स्थिति और समय को बतलाएगा, आंसर बन गया आपका। <coughs> देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ गया, चौदह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। निम्नलिखित में कौन धातु और गैर धातु, गैर धातु माने अधातु, गैर धातु का मतलब क्या हुआ, अधातु, नॉन मेटल। देखिए इंग्लिश में नॉन मेटल लिखा हुआ है, दोनों के रूप में कार्य नहीं करता है। तब बताइए बोरोन हमारा धातु भी है और अधातु भी है, बोरोन धातु भी है और अधातु है, योरोन हो गया, बो होना चाहिए बोरोन।
बोरोन हमारा धातु और अधातु दोनों है, आर्सेनिक भी हमारा धातु और अधातु दोनों है, यहाँ बिस्मथ होगा, हमारा आर्सेनिक भी है, जर्मेनियम भी है। हम लोग आप हमारा यहाँ पर ये बिस्मथ क्या है, तो कहिएगा ये धातु तत्व है, ये धातु तत्व में आता है बिस्मथ, हमारा धातु तत्व के अंतर्गत आता है बिस्मथ। तो आप बताइएगा आपके प्रश्न का सही जवाब कौन हो जाएगा, तो कहिएगा बिस्मथ हो जाएगा, जो हमारा धातु में आता है। बिस्मथ हमारा धातु तत्व के अंतर्गत आता है, धातु तत्व में आता है बिस्मथ। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आप लोग को धातु तत्व में ना, अगर भैया बिस्मथ धातु तत्व में आएगा ना, और बाकी सब का सब हमारा धातु और अधातु दोनों के रूप में काम करता है, मतलब कि सामी धातु के रूप में काम करता है, अर्ध धातु के रूप में काम करता है, लेकिन बिस्मथ क्या है हमारा, बिस्मथ हमारा धातु में आएगा, जिसका परमाणु संख्या बिस्मथ का हमारा हो गया तिरासी हो गया। बिस्मथ का परमाणु संख्या तिरासी होता है, तिरासी होती है, बी आई होती है, जिसका संकेत होता है बी आई, और जेड बराबर होता है तिरासी, तिरासी होती है। और बाकी सब का सब हमारा, ये बाकी सब का सब हमारा ये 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 हमारा हो गया उपधातु हो गया, ये हमारा हो गया उपधातु हो गया, या इसी का नाम है मेटालॉइड्स कहा जाता है, या इसी का नाम है हमारा सामी धातु कहते हैं, या इसी का नाम है हमारा अर्ध धातु कहते हैं। और बहुत सारे और, और बहुत अर्ध धातु में आता है हमारा, और बहुत हमारे अर्ध धातु है, लेकिन यहाँ सिंपल क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसलिए प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से किस विकल्प में एसआई आधार इकाई नहीं है? मतलब कि कौन सा विकल्प है जिसका मात्रक एसआई आधार वाला इकाई नहीं है? आधार वाला माने कि मूल भौतिक राशियों की संख्या सात गो होती है। मूल भौतिक राशि की संख्या सात गो होती है, जिसमें लंबाई आता है, द्रव्यमान आता है, समय आता है, विद्युत धारा आता है, प्रकाश की तीव्रता आता है, आपका प्रकाश की तीव्रता हो गया, ताप हो गया और पदार्थ का द्रव्यमान हो गया, जिसका मात्रक मोल होता है। तो पदार्थ की मात्रा का मात्रक क्या होता है? मोल होती है, मोल होती है। आवृत्ति का मात्रा क्या होता है? हर्ट्ज जो होती है, हर्ट्ज जो होती है, एच जेड होती है, और नहीं तो एक बटा सेकंड होती है या सेकंड माइनस वन होती है। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडेला। प्रकाश की तीव्रता या ज्योति तीव्रता, ज्योति का मतलब प्रकाश होती है। विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर। और आप लोग मूल भौतिक राशियों की संख्या जो सात गो देखते हैं, सात गो, उसमें से कौन नहीं है? इसमें आवृत्ति नहीं है, फ्रीक्वेंसी नहीं है, हमारा फ्रीक्वेंसी नहीं है, हमारा फ्रीक्वेंसी नहीं है यहाँ पर। तो राइट ऑप्शन इज फ्रीक्वेंसी। चलिए आ गया, आ गया बहुत अच्छा क्वेश्चन, रेसिस्टेंस का सवाल आ गया, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल, और इसका आंसर आप लोग कर कर दिखाइए हमें। इसका आंसर आप लोगों से मैं पूछना चाहूंगा। सर आपका पेड बैच कहाँ मिलेगा? चलिए मिलेगा, मिलेगा, टेंशन नहीं लीजिए, मिलेगा, मिलेगा, एकदम पढ़ते रहिए। एक बार फाउंडेशन पढ़ लिए रहते ना आप लोग, तो आप लोग हमको बड़ी बढ़िया से फॉलो करते हैं, आप लोग बहुत अच्छा से फॉलो करते हैं, एकदम क्वेश्चन देखते धाए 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 क्वेश्चन को मारते हैं आप लोग। देखिए बहुत शानदार क्वेश्चन में एक है, थोड़ा सा आप लोग अपने आप को यहाँ पर एथी कीजिएगा, बूस्टअप कीजिएगा, ताकि समझ में आपको ज़्यादा अच्छा से आए, ज़्यादा अच्छा से समझ में आए आपको। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, <clears throat> दिया हुआ है कि दो प्रतिरोध, एक बारह ओम का दूसरा चौबीस ओम का समानांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। बाईस ओम प्रतिरोध और बारह वोल्ट बैटरी के साथ सीरीज में जुड़ा हुआ है यह संयोजन, ठीक है। तो आपसे हमारा पहला यहाँ पर सवाल यहाँ पर दिया हुआ है, मेंशन है कि कितना ओम है, तो कहिएगा कि सर जी बारह ओम है और एगो हमारा है कितना ओम का, तो कहिएगा कि एगो बारह ओम हो गया और एगो हो गया हमारा चौबीस ओम हो गया, एगो चौबीस ओम हो गया। दोनों एक दूसरे के साथ पैरेलल में है और दोनों के साथ में एगो बाईस ओम का प्रतिरोध है, बाईस ओम का है, और इसके साथ में हमारा एगो बैटरी है, हमारा एगो बैटरी भी है जो कितना वोल्ट का है, तो कहिएगा बारह वोल्ट का एगो बैटरी भी है। कितने वोल्ट का है? बारह वोल्ट का एगो बैटरी भी है जो ये दोनों के सीरीज में कनेक्टेड है। तो अब सबसे पहले बताइए आप लोग, हमारे घर में लगा हुआ जो डिवाइस होता है वो पैरेलल में होता है, सबके लिए पैरेलल कॉम्बिनेशन में विभवांतर समान होता है, पैरेलल में विभवांतर समान होता है और सीरीज में विभवांतर का विभाजन हो जाता है, हर एक के लिए विभवांतर अलग-अलग होता है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ये बहुत अच्छा सवाल में एक है, बहुत अच्छा सवाल है आपके लिए, बहुत ही अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल। सुनिए, आप बताइएगा बिंदु ए हो गया, ये बिंदु बी हो गया, तो ए और बी के लिए, ए बिंदु और बी बिंदु के लिए विभवांतर दोनों के लिए सेम रहेगा। तो कह रहा है कि यहाँ पर हमारा बारह ओम प्रतिरोधक में धारा कितनी है, तो इसको हम मान ले रहे हैं I one है और यहाँ पर मान ले रहे हैं हम लोग आई टू मान ले रहे हैं। तो सबसे पहले ये दोनों के लिए विभवांतर मालूम होगा तभी बनेगा। तो हम यहाँ विभवांतर मान ले रहे हैं we one, we one बटा वी वन बटा कर दे रहे हैं आर वन और इसको कर दे रहे हैं वी टू, भी, अब वी वन बटा दोनों के लिए वी वन ही रहेगा, वी वन बटा कह दीजिएगा आर टू कर दीजिएगा आर टू। देखिए अगर हम लोगों को ये दोनों के लिए विभवांतर सेम रहेगा, 12 ओम और 24 ओम के लिए विभवांतर समान होगा, पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, तो आप सबसे पहले बताइएगा कि ये 12 ओम और 24 ओम जो हो गया ना पैरेलल में हो गया, ये दोनों का दोनों पैरेलल में हो गया। कहिएगा 12 ओम प्लस 12 ओम एंड 24 ओम बराबर पैरेलल में हो गया। तब पैरेलल में जब हो गया तो कहिएगा टोटल कितना हो गया, तो आरपी बराबर हो गया, आरपी बराबर इसका देखिएगा तो 12 गुने चौबीस बटा छत्तीस कर दीजिएगा, बारह तिया छत्तीस बने 8 ओम हो गया। तो ये बताइएगा इसके लिए समतुल्य प्रतिरोध 8 ओम आ गया। अब हम यहाँ पर देने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, ये वाला हो गया हमारा इस तरह से, और अब यहाँ से हम लोगों को विभवांतर निकाल देना है। ये हो गया हमारा 8 ओम हो गया, ये हो गया हमारा 22 ओम हो गया, यहाँ पर हो गया 12 वोल्ट हो गया। यहाँ से मेन धारा पहले निकाल दीजिएगा, तब मेन धारा कितना हो जाएगा, तो कहिएगा I बराबर मेन धारा I बराबर होता है V बटा V बटा R। V का मान हो गया हमारा 12 और टोटल रेसिस्टेंस कितना हो गया, ये टोटल हो गया हमारा 30 ओम हो गया। तो कहिएगा बटा 30 कर दीजिएगा, छः दूना बारह, छः पचे तीस, माने दो बटा पाँच एम्पियर हो गया। तो ये आ गया दो बटा पाँच एम्पियर मेन धारा हो गया। यहाँ पर विभवांतर निकालना है पहले, यहाँ पर विभवांतर निकालिए आप लोग, तब विभवांतर यहाँ से यहाँ तक के लिए we one हो गया, वी वन बराबर कहिएगा आई आर वन कर दीजिएगा, आई आर वन कर दीजिएगा इसके लिए। तो यहाँ से मान निकालिए, वी वन का मान निकालिए। यहाँ से अगर वी टू पूछा जाएगा कि वी टू बराबर कितना हो जाएगा, तो आई आर टू कर दीजिएगा। तो हम लोगों को वी वन से मतलब है, ये दोनों सीरीज में हो गया तो दोनों के लिए विभवांतर अलग अलग हो गया, दोनों को जोड़िएगा तो 12 के बराबर हो जाएगा। तो आई का मान कितना हो गया, मेन धारा हमारा दो बटा पाँच, तो कहिएगा वी वन बराबर दो बटा पाँच और गुने दो बटा पाँच गुने यहाँ पर आठ कर दीजिएगा, सोलह बटा पाँच कर दीजिएगा, सोलह बटा पाँच वोल्ट हो जाएगा, सोलह बटा पाँच वोल्ट हो गया। अब यहाँ पर निकाल दीजिए, वी वन का मान आ गया सोलह बटा पाँच, तो I one नहीं निकल जाएगा अब, तो कह देंगे I one बराबर हो जाएगा वी वन बटा आर वन, तो कहेंगे कि सोलह बटा पाँच, सोलह बटा पाँच आ गया। यहाँ पर के लिए ये दोनों के लिए विभवांतर सेम है, सोलह बटा पाँच ही आएगा दोनों के लिए विभवांतर।
सोलह बटा पाँच और बटा कर देंगे आर वन का मान हो गया, आर वन का मान हो गया बारह, तब डिवाइडेड बाई बारह तो गुने एक बटा बारह कर दीजिएगा, तो ये काट दीजिएगा, यहाँ पर चार चौके सोलह, चार तिहाई बारह हो जाएगा, तो कहिएगा चार बटा पंद्रह, चार बटा पंद्रह एम्पियर हो जाएगा आंसर, चार बटा पंद्रह एम्पियर आंसर हो जाएगा। और यहाँ के लिए पूछा जाएगा तो यहाँ पर भी वन बटा आर टू कर दीजिएगा, यहाँ के लिए भी निकालिएगा और तब आप लोगों को मेन धारा यहाँ पर दोनों को जोड़िएगा तो मेन धारा मिल जाएगा दो बटा पाँच, दो बटा पाँच मिल जाएगा। तब बताइए चार बटा पंद्रह है कहीं पर? यस सर जी, ऑप्शन नंबर डी। बहुत शानदार क्वेश्चन, बहुत लाजवाब क्वेश्चन आया, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा। ये क्वेश्चन चढ़ बढ़ कर पूछा था सीबीटी टू में, एकदम हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा था, यहाँ से हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन यहाँ से उठाया था। और ये क्वेश्चन को अगर ढंग से बनाइएगा तो ये आपको स्कोरिंग क्वेश्चन रहेगा ये आपके लिए। देखिए सबसे पहले आप लोग दोनों को हम लोग जोड़कर एक साथ कर लिए तो आठ ओम आ गया। या इसके लिए विभवांतर, तो यहाँ पर जो विभवांतर ए और बी के लिए आएगा सेम आएगा, जो भी वन माने हैं हम लोग, और यहाँ पर हमने भी टू माना है तो भी टू का मान यहाँ से निकाल सकते हैं, जरूरत पड़ेगा तब। लेकिन सवाल हमें कह रहा है कि बारह ओम से बहने वाला धारा, तो बारह ओम से चार बटा पंद्रह, और यहाँ पर चौबीस ओम से भी धारा निकालिएगा, दोनों को जोड़िएगा तो आकर ये बाईस ओम से वही धारा गुजरेगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। अगला सवाल क्या है, यदि एथलीट, एथलीट एगो है और वो सत्तर मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ के चारों ओर एक बार, कितना बार, एक बार जाने में साठ सेकंड लेता है, तब बताइएगा एगो आपका वृत्तीय मार्ग है उसको एक चक्कर लगाने में उसको लग रहा है साठ सेकेंड, तो बताइए वेग का मान क्या होगा। तब वेग बराबर होता है, वेग बराबर या चाल बराबर होता है, चाल बराबर हो गया दूरी बटा हो गया समय, दूरी बटा समय हो गया, और वृत्तीय मार्ग के लिए दूरी हो गया टू पाई आर और बटा कह दीजिएगा समय, और टू पाई आर तो दो कह दीजिएगा और गुने बाईस बटा सात कर दीजिएगा और गुने आर का मान हो गया हमारा सत्तर हो गया, सात दहैया कितना हो गया सत्तर, और डिवाइडेड बाई समय कितना है साठ सेकेंड है, तो ये काट दीजिए यहाँ से, तो यहाँ पर बताइएगा सात दहैया यहाँ पर two pi R, two pi R माने सत्तर मीटर त्रिज्या के वृत्तीय पथ के चारों ओर एक बार जाने में साठ सेकंड लगता है, तो वेग का मान क्या होगा। तो अब बताएंगे यहाँ पर हो गया दो गुने बाईस बटा सात गुने सत्तर, सत्तर हो गया, यहाँ कट गया, यहाँ पर दस बार में, यहाँ पर हो गया एक जीरो से जीरो कट गया, यहाँ पर हो जाएगा बाईस दूना चौवालीस बटा, यहाँ पर काट दीजिएगा, दो तिहाई कौन हो जाएगा, छः हो जाएगा, और यहाँ पर बाईस बटा तीन आ जाएगा, तो माने कि तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, और तीन तिरी के नौ, सेवन पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा मीटर पर सेकेंड आंसर हो जाएगा आपके प्रश्न का। ये हो जाएगा सेवन पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा, प्रश्न का सही जवाब आ जाएगा सेवन पॉइंट थ्री थ्री। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये भी एक क्वेश्चन भी पूछा हुआ है आपका। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। 80 केजी द्रव्यमान की एक कार, 80 केजी द्रव्यमान का एक कार है 144 किलोमीटर पर घंटा। देखिए यहाँ किलोमीटर पर घंटा में आ गया ना, किलोमीटर पर घंटा में यहाँ पर दिया हुआ है हमारा, किलोमीटर पर घंटा में दिया हुआ है। पहले मीटर पर सेकंड में बदल दीजिएगा इसको, तब मीटर पर सेकंड में बदलिएगा तो 144 गुने पाँच बटा अट्ठारह, तब बताइएगा कितना बार में, तो कहिएगा ये 30 मीटर पर सेकंड आ गया। चल रही है तथा इस कार को रोकने के लिए ब्रेक लग, द्वारा लगाया गया बल 8 किलो न्यूटन है, 8 किलो न्यूटन मतलब कि 8000 न्यूटन है। तो कार को रोकने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले बताइए एम का मान दिया हुआ है 800 केजी दिया हुआ है, और बताइएगा शुरू वाला वेग दे दिया गया है 144 किलोमीटर पर घंटा दिया है, इसी को कहिएगा 30 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है। अब यहाँ पर कह रहा है कि रोकने के लिए ब्रेक लगाया जाता है, तो ब्रेक है यहाँ F बराबर दे दिया गया है माइनस आठ सौ न्यूटन है। आप कहिएगा कि सर माइनस क्यों लगाए हैं, क्योंकि विरोधी बल है, विरोधी बल के लिए माइनस का साइन हमने दिया है। और अंत में रुक रहा है तो जीरो मीटर पर सेकेंड, तो आपसे समय पूछ रहा है, समय बराबर व्हाट, समय का मान क्या होगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, छोटा सा तो अप्लाई, अप्लाई करना है। F बराबर m v माइनस यू बटा टी कर दीजिएगा, v minus U by T. F का मान दिया हुआ है माइनस आठ हजार बराबर m का मान दिया हुआ है आठ सौ, v का मान दिया हुआ है जीरो जीरो और माइनस दिया हुआ है u का मान हो गया तीस और बटा समय नहीं दिया हुआ है, समय पूछा जा रहा है आपसे, तो ये बताइएगा यहाँ पर आप निकाल दीजिएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, दो जीरो से आपका दो जीरो यहाँ पर कैंसिल हो गया, और अब यहाँ पर आप कर दीजिएगा माइनस अस्सी टी बराबर कहिएगा माइनस तीस कर दीजिएगा, नहीं आपका यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कट गया ना यहाँ पर, तो यहाँ पर इसको हटाइए पहले, इसको कैलकुलेट करने के बाद में आपका 40 मीटर, 40, अरे बाबा मीटर पर सेकंड समय ना पूछ रहा है बाबा, तो यहाँ दो जीरो से दो जीरो कट गया यहाँ पर। अब यहाँ पर बताइएगा माइनस अस्सी टी बराबर कर दीजिएगा, यहाँ पर आठ दहिया अस्सी, ये भी काट दीजिए ना, इसको हटाइए ना, काहे लगे रखे हुए हैं इसको, आठ दहिया अस्सी, तो कहिएगा दस बार में माइनस दस टी बराबर, माइनस दस टी बराबर कह दीजिएगा आपका माइनस थ्री जीरो थर्टी, इसलिए टी बराबर कहिएगा तीन सेकेंड, टी बराबर तीन सेकेंड आंसर हो जाएगा, थ्री सेकेंड आ जाएगा, थ्री सेकेंड, हाँ थ्री सेकेंड आ जाएगा, अरे तीन सेकेंड आएगा आंसर। देखिए ध्यान से आप लोग पहले इसको ध्यान से इस चीज को देखिए, तीन सेकेंड आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा, जवाब आपका तीन सेकेंड हो जाएगा, three three second, three second, three second, three second हो जाएगा। देखिए फटाफट यहाँ पर जल्दी जल्दी गुना भाग कीजिए आप लोग, जल्दी जल्दी गुना भाग कीजिए, जल्दी जल्दी गुना भाग कीजिए। थ्री सेकेंड आ रही है, थ्री सेकेंड की फोर सेकेंड आ गया। एम का मान हो गया 800 केजी, यू बराबर हो गया यहाँ पर 144, तो माने कि आपका हो गया 18 से यहाँ पर पाँच बटा अठारह कर दिए हैं मीटर पर सेकेंड में लाने के लिए, 30 मीटर। यू बराबर 40 है, यू बराबर आधे बाबा बाबा ओहो, यू बराबर कितना आ रहा है अठारह, अठारह में अठारहवा आठ, अरे रे रे रे, ओह गड़बड़ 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 गड़बड़, यहाँ 40 होगा, यहाँ पर 40 होगी, तो यहाँ देखिएगा 40 हो जाएगा। अब यहाँ देखिए सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, अरे आ जाइए यहाँ पर 40 कीजिए, यहाँ पर, यहाँ पर 40 कर दीजिएगा, 40 मीटर पर सेकंड हो गया। और यहाँ पर आप सब कुछ बना दीजिए, इसके अनुसार आप सोल्व कर लीजिएगा, इसके अनुसार सोल्व कर लीजिए। ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छी बात है। यहाँ पर अब यहाँ पर एफ का मान दे दिया गया है, एफ का मान दे दिया गया है माइनस आठ हजार बराबर एम का मान है 800, भी का मान हो गया जीरो, माइनस यू का मान हो गया चालीस बटा टी, इसलिए टी बराबर कर दे रहे हैं 4 सेकेंड आंसर हो जाएगा, समय 4 सेकेंड लगेगा। बाय सर, ओके ओके, 4 सेकेंड। चलिए हो गया यहाँ पर, ठीक है, अच्छी बात है।
होता है, मिस्टेक होती है, यहाँ पर ये कट जाएगा। आप बताइएगा 18 में 8 से करने पर ना आ रहा है, हम छः सात से ही कर दिए थे। देखिए 8 से कर देंगे तो 18 में 8 से कीजिएगा तो 144 आ जाएगा। चलिए कोई बात नहीं है, 4 सेकेंड आपके प्रश्न का सही जवाब आंसर हो जाएगा। ये देखिए कट गया, 10 बार में कट गया, 4 बच गया यहाँ पर। अगला सवाल देखिएगा, किस भौतिक राशि को पिंड के संवेग, संवेग और वेग के अनुपात में दर्शाया गया है? तो कहिएगा संवेग, संवेग P बराबर होता है mv, और बताइएगा यहाँ पर द्रव्यमान वेग को हम लोग कहते हैं वेग V बराबर होता है मीटर पर सेकेंड, ये मीटर पर सेकेंड होती है। तो संवेग और वेग के अनुपात में किसको दर्शाया गया है? वेग का मतलब विस्थापन बटा विस्थापन बटा समय कह देते हैं, इसका मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड। तब P बटा V बराबर कहिएगा, इसको कह <coughs> दीजिएगा एम भी बटा V, तो ये कट जाएगा तो m के बराबर हो जाएगा। तो P बटा m माने कि P बटा V बराबर m के लिए हो जाएगा। <coughs> ये कह दीजिएगा K G metre second minus one और ये हो गया मीटर प्रति सेकेंड। तो यहाँ पर ही लिख दीजिएगा K G metre second minus one metre second inverse, तो कहिएगा के जी के बराबर आंसर हो जाएगा द्रव्यमान, आंसर हो जाएगा द्रव्यमान हो जाएगा, मास के बराबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। अगला सवाल अंतिम सवाल है आज का, ये देखिए हीरा उदाहरण है, तो कहिएगा हीरा जो है ना कार्बन का अपरूप है, कहिएगा कार्बन का अपरूप है, ये एलोट्रॉप है हमारा, अपरूप है, ये हमारा एलोट्रॉप है। और कहिएगा कि ये ठोस जिसमें हाइड्रोजन बंधन होते हैं, गलत है। हीरा में चारों का चारों कार्बन का अपरूप है, कार्बन के बाहर में चार इलेक्ट्रॉन, तो हीरा का चारों इलेक्ट्रॉन बॉन्डेड रहता है कोवैलेंट बॉन्ड द्वारा, चार गो सह संयोजक बंधन द्वारा ये बॉन्डेड रहता है ये हीरा। बताइए आयनिक ठोस है, गलत है, ये भी सहसंयोजक ठोस है, यस ये ठोस सहसंयोजक ठोस में आता है। कांच क्या है, तो कांच कहिएगा अति शीतित द्रव है ये, इसको कहिएगा अति शीतित द्रव के अंतर्गत आता है। द्रव super coolant liquid, super coolant liquid के अंतर्गत आता है, ये सुपर कूलेंट लिक्विड होता है हमारा, ये ये सुपर कूलेंट लिक्विड में आता है। दैट्स ऑल। ये रहा आपका 20 क्वेश्चन। थोड़ा क्वेश्चन में आज बड़ी रस था, बहुत दम था, थोड़ा समय हमको भी लग गया और आप लोगों को भी समय लग गया, मुझे सवा घंटा का वक्त लगा, इसलिए कि क्वेश्चन आप लोगों को थोड़ा मैं बस सिखाना चाह रहा हूं, आप लोगों को मैं बताना चाह रहा हूं कि इस ढंग से क्वेश्चन पढ़ना है आपको। यही आपका लेवल है, यही आपका सिलेबस है, जिसमें सीबीटी फर्स्ट, सीबीटी सेकंड दोनों के लिए मैंने बताया हूं।
चलिए okay bye, best of luck. फिर मिलते हूं मैं, मैं फिर आपसे कल मिलूंगा सात बजे इसी जोश और जुनून के साथ। आप लोग आइए और लड़कों को जोड़ना है इसमें। मेरा कहना है कि इसमें कमेंट्स इतनी रहनी चाहिए कि मैं कमेंट्स नहीं पढ़ सकूं, मैं, मैं कमेंट्स नहीं देख सकूं, मैं इतना कम रहनी चाहिए इसमें। अगर सफलता लेनी है तो गांठ बांध लीजिए, एक आप एकदम अपने माथे पर एक एलपी का लोगो लगा लीजिए कि हमें सफलता लेनी है तो लेनी है। Okay bye, best of luck, thank you. फिर मिलते हैं कल।